वोकार्ट होस्पित्र में एक दुल्लब और बहुती जटल सरजरी कर 27 वर्शी व्यक्ति की जान बचाए गई मरीज को डॉक्टर वैबव अगरवाल कंसल्टेंट इंटरनल मैडिसिन एंड क्रिटिकल केर की निगरानी में भरती कराया गया था और डॉक्टर नितिन किमत का द्वारा कंसल्टेंट और्थोपैडिक सरजरी द्वारा संचालत किया गया था मरीज बालाघाट के पास एक दुरगटना का शिकार हुआ था और नाले में गिर गया था वह वहां तीन गंटे तक बिना रहागिरों की नजर के पड़ा रहा और किसी तरह मशक्कत के बाद घर पहुचा अगली सुभा बेहोश होने के बाद उनकी हालत बिगड़ गई और उन्हें वोकाट हॉस्पिटल नाकपुर ले जाया गया और डॉक्टर वैवव अगरवाल की निकरानी में भरती कराया गया डॉक्टर अगरवाल ने कहा एकसरे और प्रात्मिक जाच में यह पता चला की उसके शरीर में कई फ्रेक्चर थे और पसली का पिंजरा तूड गया था उसके फेफडे भी फट गए थे और छाती खून और हवा से भर गई थी आपात कालिन प्रक्रिया में उसके सीने में जमा खून को तुरंत हटा दिया गया ऐसे रोग्यों का इलाज करते समय ध्यान रखने वाली सबसे महत्पुन बाद उनका दर्थ प्रभंदन है और यही हमारी टीम ने कुशलता पूर्वक किया मरीज के पॉस्ते डॉक्टर नितिन किमतकर, डॉक्टर वेभव अगरबाल और डॉक्टर राहुल जहामर कंसल्टेंट न्यूरो सर्जरी द्वारा संचालिक ट्रामा टीम सक्री हो गई और उपचार की योजना संची रूप से तै की गई नमस्कार, मैं डॉक्टर वेभव गोपाल दा सक्रवाल, वोखाड अस्पुटल नागपुर मदे इंटर्नल मेडिसीन और क्रिटिकल केर विभागत कामत का आए अवस्तत तो आला होता, थेमां तो बेशुद्ध होता, तेचा एकसिडेंट जाला होता, अपगाज जाला वर तो बेशुद्ध होन पढ़ला होता, अनि तेला तीन चे चार ता शकुनी काम आए प्रतुम अप्चार भेटला नहीं, मग कसा तीरी तो घरी परंद पोचला, अनि घरी पोचले वर मग घर चे लोकाने जेवा पाहला कि यारीची अवस्ता खराब है, मग तेला ते वोखाड ऑस्पीटल लगियों ना ले, अले वर आमचे कड़े सगलात मोठा प्रशन होता, त गमी जेवा तेची तपासने केला, तो तेवा असा समझला कि अपली इतन दोन नंबर पासना आठ नंबर परंची जोड़ी बढ़गड़िया है, ते सगड़ी फ्रेक्चर है, अनि नुस्त फ्रेक्चर नहीं है, ते फ्रेक्चर हुन एका एका मारती आसी चल ले लिया है, अनि काही बर्गड़े है, तेचे फुफूसा मदे पन घुसले ले आए, तेया मोड़े तेला शांस गेना, अनि एक बाजूचा पूर्ण फुफूस काम करतना होता, फुफूसा चे बाहर एक लेयर अस्ते, जला अपन प्लूरगड़ा घंतो, तेचे मदे रक्ट अनि वार साटले होते, मग अपन तेला इते नडिक टाकोन पेले हे काडला, तेचे शासोशास इस्थापित केला, तेचे नंतर मग अपन हाडू आडू तेचे उप्चार दया लागलो, तेचे तपलाला येश मेडा लागला, आनि मग डॉक्टर कीमत का सरानी तेचे सलजरी केली, आ स्वस्था होन आनि एकडम व्यवस्तित होन इतों घरी गेला, नमस्कार मी डॉक्टर नितीन किमत कर, एक शुभम सत्ताई स्वर्षा चा एक पेशेंट वोकाट होस्पिटल मेरे आला होता, तो एक दिवस आदी खाईत पडला होता, पडला मुने तेचा छातित हवा आनि र टाकून तेचे हवा आनि रकत भाहर काडला, तेचा जाला नंतर तीसरा जुशी तो बर्यापेगी बरा जाला, तेचा आन्तर आमाला तेचे तपासने केला आंतर आधाला, तेचा जे बर्गणा आन्चे पासा हाड तूटले लेहत, तूटले लेहाडा आतमेरे जाउन जाला, तेचा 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 जाला और आभष याज और चालाव लागला अश्याप्रकारशेंटरा चेह संद्धित्र नागपुरा अज्डाए पार कमिटिकानी होताच याज आमिध्यें वोकाथ में रित्या करुद्धा ये तो पंदला जिस साथ तैचे टाके निखते लानी सोडा वो दिशे तो एकदम नॉर्मल हिलका है काई जिस कारण ने डॉक्टर किमतकर ने कहा दो दिन में रोगी को इस्थर किया गया और जल्दी डॉक्टर नितिन किमतकर द्वारा शले चिकितसा की गई उनकी छाती की पसली प्लेटों और शिकंजे द्वारा तै की गई थी जिसे आमतौप सर्जिकल बिरादरी में टाला जाता है क्योंकि यहाँ एक बहुती जटिल प्रक्रिया है और इसके लिए उच्च कौशल की आवशकता होती है आदमी के फेफड़े फड़ गए और हवा से भर गए हमें उनकी जान बचाने के लिए फेफड़ों की मरमत में बहुत प्रभावी धंग से काम करना पड़ा हमने इस मरीज की एक ही बैठक में दो सरजरी की एक स्कैपलुआ के लिए और एक पसली के फ्रेक्चर के लिए डॉक्टर इशिकेश आवोडे सलहकार एनेस्थीसियो लौजी इनका सरजरी में महतपून योगदान था कैमरा परसन राजकुमा मोहर के साथ शिती जादेश मुख बीसीय न्यूस नाकपूर